नमस्कार सस्रीयकाल सलाम वालेकुम केमचो मेरे प्यारे दोस्तों दोस्तों आपके जो फिल्मी आ रहा है ना आपके फैमिली का सदर से ये बहुत जादा नौटी है और पुछना कुछ खुराफात सोचता रहता है कि कैसे अपने फैमिली मेंबर्स यानि की आपका एंटिटेन्मेंट करें तो ऐसे में मैंने यानि की राहूल भोज ने एक लिस्ट बनाई है उन एक्टर्स की जिनकी फिल्में 200 करोड क्लब को चूकर पार कर गई है और मैं नमबर बन भी बताऊँगा आपको और नमबर फिफ्ट पे कौन है वो भी बताऊँगा तो चलिए शुरुआत करते हैं नमबर फिफ्ट से तो फिफ्ट नमबर पर आते हैं तिडिंग डिडिंग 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 समझ गए यानि की रृत रितिक रोशन सर की एक फिल्म गई है 200 करोड क्लब को उन्होंने पार कर दिया है अब बात करता हूँ मैं नमबर फोर्थ की तो नमबर फोर्थ पर है कौन अरे गोपाल यार अपना कौन गोपाल वहीं गोपाल जो बच्पन में रोता था चोटी चट्डी पहनता था यानि की अजे देवगन साहब अजे देवगन साहब की भी एक फिल्म गई है दोस्तों लेकिन मैं उनका नाम फोर्थ नमबर पर इसलिए रख रहा हूँ क्योंकि रितिक से पहले उनकी फिल्म जो है वो 200 करोड के क्लब को चुकर पार कर गई है अब आता है नमबर 3 नमबर 3 प मिस्टर पफेक्शनिस्ट आमेर खान आमेर खान अरे यार उनकी चार फिल्मे गई है 200 करोड क्लब को चुकर पार कर दिया है अब आता है नमबर 1 एंड दी अवार्ड गोस तू जैस करो अरे करी लिया हो गयार हमारे भाईजान सल्मान खान दबंग खान वांटेड कर दिया है इंडिया में तो सल्मान खान की पास जो हैं पाँच फिल्मे हैं और वो पैट गए हैं नमबर 1 की कुर्सी पर तो दोस्तों सच बताओं तो किसी भी फिल्म के लिए 200 करोड का ये जो दारा है इसको पार करना बहुत जादा मुश्किल होता है वेरी टफ लेकिन य इनकी फिल्मों ने कर दिया है इंकामाल धमाल मालामाल आपका कौनसा फेवरेट एक्टर है इन पांचों में से और किसकी फिल्म आपको उन एक्टर की कौनसी फिल्म सबसे जादा अच्छी लगी नीची कमें शेक्शन में अपने इस फिल्मियारा को जरूर बताना जरूर और कमेंट करें एंड फॉर मोर फिल्मी अपडेट वाच चैनल कौनसा फिल्मी आ रहा है यार रहूल बोज के सार्थ